आपने मुन्ना भाई एमबीबीएस देखा है तो आपने देखा होगा कि मुन्ना की जादू की झप्पी ने क्या कमाल दिखाया था। लोग एक दूसरे को अच्छा महसूस कराने के लिए गले लगाने लगे थे। लेकिन क्या आपको पता है, आजकल कुछ लोग इसे अपना प्रोफेशन की तरह अपना रहे हैं, जिसे Cuddling या Touchtherepy भी कहते हैं, जिसमें प्रोफेशनल या थेरेपिस्ट गले लगाने के पैसे चार्ज करते हैं। तो आइए आज हम आपको बताते हैं कि Cuddling या Touchtherepy के क्या फ़ायदे हैं। भारत में स्पर्श चिकित्सा सदियों पुरानी है। Touchtherepy यानी कि स्पर्श चिकित्सा एक प्राचीन आयुर्वेदिक टेक्निक है, जो खुद को अपनी बॉडी और आत्मा से कनेक्ट कराने का कार्य करती है। अगर कोई व्यक्ति रोज़ाना Touchtherepy लेता है तो उसका अपने शरीर और आत्मा से बहुत जल्दी गहरा जुड़ाव हो सकता है। इस दुनिया में टेक्नोलॉजी का वर्चस्व जितना बढ़ता जा रहा है, व्यक्ति का अपने अंदर और स्वयं से संपर्क उतना ही टूटता जा रहा है। हम अपनी सहज क्षमताओं को खोते जा रहे हैं और प्रकृति की सुंदरता और संवेदनाओं से दूर होते जा रहे हैं। माना जाता है कि मनुष्य का शरीर और उसकी आत्मा सबसे शक्तिशाली चीज़ होती है और इससे आप जितना जुड़ने की कोशिश करेंगे, आप उतना ही ज़्यादा खुद को समझेंगे और बीमारियों से दूर रहेंगे। वास्तव में हग करना स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और एक स्वस्थ जीवन शैली को बनाए रखने में भी मदद करता है। यह अवसाद को कम करता है और रक्त के दबाव को बनाए रखने में मदद करता है। रक्तचाप के स्थिर रहने से सिर दर्द और अन्य बीमारियों के होने की संभावना कम होती है। इसलिए इन सब समस्याओं से बचने के लिए अपने साथी को ज़रूर से गले लगाएँ। हम छोटे बच्चों को अक्सर प्यार से गले लगाते हैं। इस तरह हम उन्हें अपनी पॉजिटिव एनर्जी देते हैं। जापान में भी इसका खूब प्रचार प्रसार हुआ, जिसे रेकी कहा गया। वहीं चीन में इसे ची कहा जाता है। गले लगाना प्यार जताने का सबसे बेहतरीन तरीका है। कोई कितना भी परेशान क्यों ना हो, किसी अपने के गले लगकर बहुत अच्छा महसूस करता है, क्योंकि हग यानी कि गले लगाना, लगाने से एक व्यक्ति की आत्मिक ऊर्जा दूसरे के मन और चेतना में प्रवेश करने लगती है। ऐसा करने से परेशान व्यक्ति को तो राहत मिलती ही है, साथ ही व्यक्ति स्वयं भी ऊर्जा से भर उठता है। एक ताज़ा अध्ययन के अनुसार हग करने से स्वास्थ्य को भी फ़ायदा होता है। इससे स्मरण शक्ति बढ़ती है और तनाव कम होता है। Cuddling चिकित्सीय चिकित्सकीय स्पर्श के प्रकार हैं जो दर्द से राहत देते हैं। जब कोई आपका प्रिय व्यक्ति आप पर हाथ रखता है तो एक तरह से वह आपके शरीर की ऊर्जा को संतुलित करता है और आपको प्राकृतिक रूप से ठीक होने में मदद मिलता है। धन्यवाद।